आयोध्या में राश्ट्रुपिता महत्मा गांधी की जैन्ती बड़े ही धूमधाम से मनाई गई भाजपा विधायक रामचंद्र यादव ने रुदोली विधानसभा के सीयची सुनबावर सरेठा गाउं समेत कई गाउं में बापु को पुषपांजली अर्पित की साथी विधानसभा शेत्र में लगभग एक हजार लाभार्थियों को आईश्मान भवे के तहट आईश्मान कार्ड का वित्रन किया गया कारेकर्म को संबोधित करते हुए विधायक ने कहा कि भारत के आजादी की लड़ाई में बापु का महतुपून योगदान रहा वे सांदोलन में महनायक की रूप में थे उन्होंने भारत वासियों को इखटा कर अहिंसा और सत्य के मार्ग पर चल कर देश को आजाद कराने में एहम योगदान दिया, साथ ही पूर्व प्रधान मंतरी लाल बहादुर शास्त्री की जेयनति पर त्वीट कर कहा, लाल बहादुर शास्त्री जी को उनकी जेयनति पर याद कर रहा हूं उनकी साधगी, राष्ट्र की प्रती समर्पन और जै जवान जै किसान का प्रतिश्चित आहवान आज भी पीधियों को प्रेरित करता है। अभी अपने पोज राष्पिता मात्मा गानी के जन्व जैनती के आउसर पर पूरे विधान सभा छेत्र में बूत सह पोज गानी जी के पूश पर फोल माला अरुफित करके हमारे सभी पार्टी के कार्यकरता उनको नवन कर रहे हैं। योजना के तहट आज आई स्वमान भाव सभावी है। अनवयोग से काम कर रहे हैं। अन्य कारकेव जो सरेठा और अन्य गावं में आयोजित हैं। वहाँ भी हम लोग साहबागी होने जा रहे हैं। निशित रूप से यह संदेश जो मात्मांगाली जी ने स्वक्षताई ही सेवा का अपने देश बास्यों को दिया था। उसे हमें साकार करने के लिए एक मजबूत संकल्प के साथ काम करना है। इसी भाव को आगे बढ़ा रहे हैं। देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें नवदेश टीवी और पलपल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबारा ना खोलें। क्योंकि आपकी खबरों का घरोसे मन साथ ही है नवदेश टीवी।